exercise 3.1 को हम लोग solve करें question है how many diagonals does each of the following have तो आपको पहले हम यह बता दे कि diagonals find करने का हमने पहले आपको formula बताया था वह formula था N N bracket के अंदर N minus 3 by 2 यह formula आपको याद होगा तो पहला जो मेरा question है वो है quad lateral का diagonal निकालना तो quad lateral में आपके sides कितने होते है चार sides होते है तो N के जगा हम 4 रखेंगे तो कितना हो जागा 4 bracket अंदर 4 minus 3 by 2 ठीक है तो 4 में से 3 चल जाएगा तो 1 बचेगा निए 4 into 1 by 2 इसका मतलब हो जाएगा 4 by 2 इसका मतलब हो जाएगा 4 sorry 4 by 2 टू टू जा 4 आपका cancel out हो जाएगा तो बचेगा कितना डियागोनल 2 यानि question number 1 का मेरा answer होगा यानि question number 1 का answer जो होगा वो आपका मेरा इसका जो डियागोनल होगा वो डियागोनल होगा आपका 2 क्वार्ड लेटर्री का जो डियागोनल होगा वो दियागोनल होगा 2 टू एब केंटार मेरा होगा 2 ठीक है अब आइए 5 minus 3 by 2, फिर इसको जब आप्सॉल किजेगा, तो 5 में से 3 चल जागा, तो 2, 5 into 2, 5 into 2 by 2, कितना हो जागा? 5, 2, 10, 10 by 2, तो यह हो जागा आपका 10 by 2, इसको काट दिजेगा, 2, 5, 10, यानि पेंटागन में कुल 5 डागोनल होगे, ठीक है? चलिए, इसके बाद फिर हम देख लें, हेक्सागन, हेक्सागन में कितना होता है? 6 साइट्स होते हैं, तो हेक्सागन में 6 साइट्स होते हैं, कोश देखेंगे, हेक्सागन, हेक्सागन में कितना साइट होते है? 6, फिर हम करेंगे, 6 bracket under 6 minus 3 by 2, इसको solve किजे, कितना हो जाएगा 6, और हो जाएगा, 6 में से 3 बढ़ जाएगा, तो ही हो जाएगा, 6 into 3 by 2, 2 से कट जाएगा, 2 3 जाएगा 6, यानि total 9 diagonal इसमें होंगे, इसके बाद फिर है, triangle, इसके बाद मारा question D क्या है, triangle, triangle में किल कितने, diagonal होंगे, triangle में देखेंगे, फिर 3 हो जाएगा, तो लिखेंगे 3, 3 bracket under 3 minus 3 by 2, कितना हो जाएगा, 3 में से 3 चल जाएगा, 0, यानि 3 into 0 by 2, यानि कितना हो जाएगा, 0 by 2, यह solve नहीं हो सकता है, इसलिए triangle में एक भी diagonal नहीं होगा, तो आपको समझ में आ गिया, question number 1, 2, 1 का A, B, C, D, हम लोग सॉल्व कर चुके है, write the name of the regular polygon of, जब तीन साइड होगा, तो polygon का नाम क्या होगा, तीन साइड में आप जानते हैं, तीन साइड में आप उसको, एक्कुलेट्री triangle कहेंगे, तीनो साइड जब एक्कुल होगा उसका, तो वो एक्कुलेट्री triangle कहलाएगा, question number B, question number B कहता है आपको, कि, four sides, four sides कौन होगा, four sides आपका square होगा, square कहीं, चारो side आपका बराबर होता है, जैसे आप जानते हैं, four sides जो होगा, वो आपका square होगा, जानते होंगे, जिसकी चारो side जो होते हैं, वो बराबर होता है, वो ही square कहलाता है, जैसे चारो side जो होता है, वो बराबर होता है, four sides में क्या हो जागा, आपका regular polygon, square हो जाएगा, उसके बाद फिर आप eight sides पर आजाएगे, eight side में regular octagon कहेंगे, octagon समझ में आता है, जिसकी eight sides होते हैं, तो उसको हम लोग regular octagon कहेंगे, चलिए, question number six पर आजाए, what is the sum of all angle of hexagon, बले आपको formula बता दे, एंगल निकालने का formula जो है, वो होता है, n, n minus two, n minus two into 180 degree, यह आपको पता होगा, एंगल निकालने का formula है, आपका, n minus two into 180 degree, तो जो भी side रहेगा, आप उस पर बैठाते जाएगे, hexagon का, 6 side होता है, तो लिखेंगे, six minus two into 180 degree, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, six में से two जाएगा, four हो जाएगा, आपका, four, four into one hundred, four into 180 degree, तो आप जानते है, 180 degree, four into 180 degree, तो आप इसो गुना कर दिजे, कितना होगा, seven hundred twenty, यहनि, 720 degree, इसका answer होगा, यह हो गया, question number, three का, question number three का, one का, यह answer हो गया, चलिए, आगे चले, question number two solve करें, question number two आपको बोलता है, कि on octagon, octagon रहेगा, तो इसके side की संख्या क्या होगी, octagon होगा, फिर formula लगाएंगे, bracket hundred and minus two into 180 degree, तो octagon है, 8 है, तो लिखेंगे, eight minus two, eight minus two into 180 degree, 180 degree, eight में से two चल जागा, six बच जागा, six को 180 से गुना कर दिजे, यह हो जागा, 900, sorry, nine hundred नहीं होगा, यह, 18 का पहाड़ा पढ़िये, one, one zero, eight zero, यह हो जागा, आपका, question number three का, two का, three का, B का, answer हुआ यह, आपका, चली, इसके आगे चलते हैं फिर हम लोग, regular decagon, decagon में कितना होगता है, decagon में 10 side होता है, फिर लिखेंगे, n minus two, यहनि 10 में से दो चला जाएगा, bracket under लिखेंगे, bracket under लिखेंगे, the 10 minus two into 180 degree, 180 degree, तो फिर यह, eight हो जाएगा, eight into 180 degree, जब आप इसको गुना किजिएगा, तो हो जाएगा, one, one, four, four, zero, degree, यह आपका answer हो जाएगा, question number three का, c का, ठीक, चलिए, इसके आगे चलते है, अब हम d देख लेते हैं, जिसका 14 sides polygon हो, question number d हम लोग देख ले, question number d, degree, जिसका four side polygon होगा, fourteen side polygon होगा, तब क्या हो जाएगा, fourteen side polygon होगा, क्या हो जाएगा, fourteen minus two, fourteen minus two into 118 degree, यहनि fourteen minus two bracket close करेंगे, into 180 degree, 180 degree, तो अब आप देख लेते हैं, तो 12 multiply by 180 degree, ठीक है, अब जब 12 को आप 180 से गुना करेंगे, तो यह आजागा 2160 degree, 2160 degree, यह होगे आपका question d का answer, ठीक है, चलिए, question number one, two, three हम बना चुके हैं, अब question number four बनाएंगे,